नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं bihar character certificate यानी कि charitra praman patra के लिए किस तरीके से आप लोग को Online Apply करना है और Online Apply करके अपना जो character certificate है वो किस तरीके से आप लोगों को बनाना है बिल्कुल फ्री में। आज मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप जो पूरा जरूर देखिएगा। सरकार के द्वारा अब जो है charitra praman patra के लिए भी Online Apply यहाँ पे शुरू कर दिया गया है और अब जो है आप लोग घर बैठे अपना जो ऑनलाइन आवेदन है वो यहाँ पे कर पाइएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, charitra praman patra के लिए Online Apply करने के लिए आपको जो है आरटीपीएस का जो वेबसाइट है, जो सर्विस प्लस आप लोग का वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आप लोग को आना होगा। इसका लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में दे दूंगा, तो वहां से क्लिक करके आप आ सकते हैं। नहीं तो आपको अपने गूगल में जाना है, गूगल में जाकर आप लोग को लिखना है वाई टी सी। यहाँ पे देखिए जो वाई टी सी आपको दिख रहा है ये आप लोग लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो है इस वेबसाइट पर आना है और यहाँ पे आने के बाद आप लोग को जो है सर्च का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखिए सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे सर्टिफिकेट या फिर जो है कैरेक्टर लिखकर जो है आप लोग सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे जो पोस्ट है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इस पोस्ट का भी डायरेक्ट लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में दे दूंगा, तो वहां से क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पोस्ट पे आ सकते हैं। फिर आप लोग नीचे कीजिएगा, पूरा जानकारी आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाता है किस तरीके से आप लोग को बनाना है, क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, किस तरीके से स्टेटस आप लोग को चेक करना है, सब कुछ आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे आना है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन है, फॉर Online Apply का लिंक है, क्लिक पे क्लिक कीजिएगा तो ये जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाएगा और साइड में बहुत सारा ऑप्शन जो है आप लोग को देखने को मिलेगा। सामान्य प्रशासन विभाग का यहाँ पे जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग को बहुत सारा जो ऑप्शन है वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इसी तरीके से यहाँ पे गृह विभाग का जो ऑप्शन है इस पर आपको जो क्लिक करना है और यहाँ पे aacharan praman patra का यहाँ पे जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आप लोगों का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो चुका है और application form for issuing of character certificate का यहाँ पे जो ऑप्शन है वो आ चुका है। अब यहाँ पे अपना जो डिटेल है वो आप लोग को फिल करना है। सबसे पहले नीचे आप लोग को लिंक का जो ऑप्शन है वो आप लोग यहाँ पे भरना है कि आप पुरुष है महिला है, जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं वो आप लोग वहाँ पे डालना है। फिर यहाँ पे जो है आप लोग को अप्लीकेंट का नाम लिखना है। यहाँ पे आप इंग्लिश में लिखिएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं ऋषि लिखता हूँ, ऋषि लिखने के बाद जैसे यहाँ पे स्पेस दबाएंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। सेम इसी तरीके से आप लोग को फादर नेम डालना है, हिंदी में आप लोग यहाँ पे डालना है। अगर हिंदी में गलत होता है तो आप लोग जो है गूगल ट्रांसलेटर का उपयोग करके यहाँ पे अपना जो भी सही रहेगा उसको आप लोग यहाँ पे डाल देना है। फिर यहाँ पे मदर्स नेम आप लोग यहाँ पे डालना है, कोई महिला है तो उनका हस्बैंड नेम यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे नीचे आप लोग को आना है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी यहाँ पे आपको डालना है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आप जो है जरूर यहाँ पे डाल दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे होगा क्या कि जो भी आपका स्टेटस होगा वो आप लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर पे देखने को मिल जाएगा एसएमएस के थ्रू। और जो आप लोग का character certificate है वो जब आप लोग यहाँ पे जनरेट होगा तो आप लोग को ईमेल के माध्यम से भेज दिया जाएगा। तो इसलिए जो है आप लोग का ये दो चीज़ जो है जरूरी है, आप लोग जरूर यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद आप लोगों को नीचे आना है, यहाँ पे अपना जो स्टेट है वो bihar रहने देना है, जिला अपना यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जो भी जिला आप लोग का पड़ता है। फिर यहाँ पे अनुमंडल आपको सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे ब्लॉक जो रहेगा वो ब्लॉक आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पे विलेज का नाम आप लोग को लिखना है, ऑटोमेटिक यहाँ पे हिंदी में आ जाएगा। फिर यहाँ पे पोस्ट ऑफिस लिखना है, ऑटोमेटिक हिंदी में आ जाएगा। यहाँ पे वार्ड नंबर अगर आप लोग को याद है तो वो डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड आप लोग यहाँ पे डालना है, कुछ इस तरीके से आप लोग को पिन कोड यहाँ पे डालना है। फिर यहाँ पे बताना है कि आप कहाँ रहते हैं, जैसे कि यहाँ पे ग्राम पंचायत में अगर आप रहते हैं, मान लीजिए ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो ग्राम पंचायत आपको सेलेक्ट करना है।
नगर निगम, नगर पालिका, जहाँ पे भी आप रहते हैं उस तरीके से आप लोग वहाँ पे जो सेलेक्ट करना है। मान लीजिए मैं गाँव में रहता हूँ तो ग्राम पंचायत यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर पंचायत का नाम आप लोग को सेलेक्ट करना है, जो भी पंचायत आप लोग का पड़ता है वो सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पे वर्तमान पता आप लोग का जो आ रहा है इसमें आप लोग को बताना है कि अभी फिलहाल आप कहाँ पे रह रहे हैं। तो मान लीजिए कि जो ऊपर आप लोगों ने डिटेल डाला है वही डिटेल आपको यहाँ पे डालना है, तो आप टिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक जो है सेम आप लोग यहाँ पे हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप लोग को नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए आप लोग का जो फोटो है वो फोटो यहाँ पे अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके आपको जो फोटो है उसको यहाँ पे अपलोड करना है। फिर यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्यों आप जो है अपना यहाँ पे एप्लीकेशन डाल रहे हैं चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए। तो मान लीजिए मुझे पासपोर्ट बनवाना है तो पासपोर्ट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर आप लोग को नीचे आना है। अब यहाँ पे आप लोग को बताना है कि पिछले दो साल से आप जहाँ पे रह रहे हैं उसका आप लोग को डिटेल यहाँ पे डालना है। तो सबसे पहले टाइप यहाँ पे बताना है कि आप यहाँ पे वर्तमान पता वहीं पे है या फिर पिछला पता है या फिर जो है अस्थायी पता आपका वही है, जो भी रहेगा। मान लीजिए वर्तमान पता मेरा यहाँ पे वो है तो आप वर्तमान डालेंगे। फिर यहाँ पे जिला का नाम सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे आप फिलहाल अभी रह रहे हैं या फिर जहाँ पे आप लोग पिछले दो साल से यहाँ पे रहे हैं वो आप लोग वहाँ पे बताना है। तो जिला यहाँ पे डालना है, थाना यहाँ पे आप लोग को जो है सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे एड्रेस डालना है, फिर यहाँ पे कब से कब तक आप वहाँ पे रहे हैं वो आप लोग यहाँ पे मंथ और ईयर डालना है। फिर यहाँ पे मंथ और ईयर डालना है जब तक आप वहाँ पे रहे हैं या फिर जो है अगर अभी रह रहे हैं तो अभी वाला जो यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस होगा वो एड्रेस आप यहाँ पे जुलाई मान लीजिए डाल देते हैं। मान लीजिए कि दो, दो हज़ार चौबीस यहाँ पे डाल देते हैं, तो अभी हम दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे रह रहे हैं यहाँ पे, तो इस तरीके से आप लोग वहाँ पे डाल देना है। और उसके बाद जो है आप लोग को नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिख रहा है ये कैप्चा कोड यहाँ पे डालना है। सबमिट पे आपको जो है क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप लोग का जो फॉर्म है उसका एक प्रीव्यू आएगा, प्रीव्यू आपको चेक करना है और सारा डिटेल आप लोग को मिला लेना है कि आपका सब डिटेल यहाँ पे सही है या फिर नहीं है। अगर सारा डिटेल यहाँ पे सही रहता है तो यहाँ पे जो है आप लोग को सबमिट एनेक्सर का एक ऑप्शन आएगा, उस पर आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग का जो डॉक्यूमेंट है वहाँ पे अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। मैं यहाँ पे जो फिल करता हूँ उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आप लोग वहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास उपलब्ध है यहाँ पे चेक कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे निर्वाचन पहचान पत्र यानी कि आपके पास जो वोटर आईडी कार्ड है तो वो लगा सकते हैं, Aadhaar card, PAN card, passport, ये सब आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो जो भी आपके पास उपलब्ध है उसको सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके डॉक्यूमेंट अपलोड करके आपको सबमिट कर देना है। आप लोग का जो फॉर्म है वहाँ पे सबमिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग को step by step online apply करना है, मैंने आप लोग को यहाँ पे दिखा दिया है। अब Online Apply करने के बाद आप लोग को वेरिफिकेशन भी करवाना होगा। तो वेरिफिकेशन के लिए आप लोग को यहाँ पे कॉल आ जाएगा, एसएमएस आ जाएगा कि आप सभी को जो है पुलिस वेरिफिकेशन यहाँ पे करवाना होगा। तो आपको करना क्या है, आपके जो नज़दीकी थाना होगा वहाँ पे आपको जाना होगा और जाने के बाद वहाँ से अपना जो वेरिफिकेशन है उसको आप लोग वहाँ पे कंप्लीट करवाना होगा। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के मन में सवाल ये रहता है कि कब तक हमको जो है कॉल या फिर मैसेज आ जाएगा। तो आपको इंतजार करना है, आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर एसएमएस आएगा या फिर कॉल भी आ सकता है कि आप जो है थाना में आइए, आप थाना में जाइएगा, वहाँ पे वेरिफिकेशन करवाइएगा, उसके बाद आप लोग का सारा कुछ यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आप लोग का जो character certificate है वो ऑटोमेटिकली जनरेट होकर आपके ईमेल आईडी पे आ जाएगा या फिर उसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये जो पूरा प्रक्रिया आप लोग वहाँ पे रहने वाला है, मैंने आपको हर एक चीज़ डिटेल में दिखा दिया है। साथ में इसका अप्लाई का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।